आज हम गणपति बापा के लिए laddu बनाएँगे, वो भी paneer वाला। बहुत ही टेस्टी और अच्छा लगता है, एकदम डिफरेंस तरीके से है। चूरमा के laddu आपने बनाए हैं, सूजी के laddu बनाए हैं, लेकिन आज हम paneer से laddu बनाएँगे। तो आप लुक देख सकते हो, बहुत ही अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी बनेगा, यम्मी बनेगा। आप ज़रूर से पूरा वीडियो स्किप किए बिना देखना, आज तक आपने ऐसा नहीं बनाया होगा, ऐसा laddu बनाएँगे। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya, वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। यहाँ पे मैं पहले केसर को भिगो दूंगी, तो मैं केसर वाला दूध ले लूँगी इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं केसर के पंद्रह से बीस ले लिया है मैंने। उसके बाद इसके अंदर वन फोर्थ कप हमने मिल्क ले लिया है, इसको हम भिगो के रख देंगे साइड पर। उसके बाद यहाँ पे मैंने paneer लिया है, तो मिल्क paneer आता है बाज़ार में, आसान तरीके से मिल जाता है, वो मैंने लिया है। इसके पीसेस में ही आते हैं, तो मैंने मिक्सर जार में ले लिया है। इसके बाद इसको हम पीस लेंगे, तो यहाँ पे मैं मिक्सर जार में पीस लूँगी, तो ये अच्छे से पीस लिया है मैंने। अगर आपको हाथ से करना है तो हाथ से भी कर सकते हो, अगर आपने घर पे paneer बनाया तो वो हाथ से भी कर सकते हो। उसके बाद दो स्पून मैं यहाँ पे घी ले लूँगी। उसके बाद इसके अंदर हम paneer डाल देंगे, तो सारा paneer मैं डाल दूँगी इसके अंदर। तो मैंने 200 ग्राम paneer लिया है, उसको हम अच्छे से पकाएंगे, तो ये अच्छे से पक जाएगा और इसमें जो मॉइस्चर है वो निकल जाएगा। तब तक हम इसको पकाएंगे, तो ये अच्छे से हमको पकाना है। उसके बाद यहाँ पे हम इसके अंदर सारे जो रूटीन रूटीन में डालते हैं वही डालेंगे हम, मिल्क पाउडर, कोकोनट बुरू और शक्कर। इससे ही हम laddu बनाएंगे, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप हमने कोकोनट बुरू लिया है, वन फोर्थ कप हम मिल्क पाउडर ले लेंगे। इसके साथ वन फोर्थ कप हमने शक्कर लिया है और शुगर के बाद हम इसके अंदर जो मिल्क भिगो के रखा था केसर वाला वो डाल देंगे इसके अंदर और इसको अच्छे से हम पकाएंगे। तो धीरे आंच पे हम इसको पकाएंगे, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, कढ़ाई छोड़ने लगेगा, तब तक हम इसको धीरे आंच पे पकाएंगे। इसको बिल्कुल आपको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। तो यहाँ पे इसको मैं चलाती जाऊँगी और इसको अच्छे से हम पकाएंगे। तो इसके बाद मैंने यहाँ पे दो ड्रॉप खाली कलर के डालूँगी। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो नहीं डालोगे तो भी चलेगा, लेकिन मैंने थोड़ा सा कलर अच्छा है इसलिए मैंने डाला है। तो यहाँ पे आप कोई भी कलर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने ऑरेंज वाला डाला है ताकि एकदम बढ़िया कलर भी आएगा। और मोदक और laddu जो होते हैं येलो कलर के ज़्यादा होते हैं गणपति के टाइम, तो मैंने इसीलिए येलो कलर डाल दिया है। इसके बाद इसको अच्छे से वापस मिक्स करेंगे और इसको कढ़ाई छोड़ेंगे, तब तक हम इसको पकाएंगे।
तो ये आप देख सकते हो कि ये अच्छे से कढ़ाई छोड़ने लगा है और एकदम बढ़िया से पक रहा है। तो वैसे ही हमको चाहिए। अभी दो मिनट तक हम और पकाएंगे ताकि इसमें जितना भी पानी या तो दूध का है वो निकल जाएगा और एकदम ड्राई वाला फॉर्म में बन जाएगा। तो वैसे ही हमको रेडी करना है। तो ये ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कि ये कढ़ाई छोड़ रहा है। तो इसी स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे इसको मैं गैस बंद करके एक प्लेट में निकाल दूँगी। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट ले लूँगी, उसके अंदर हम थोड़ा सा ठंडा कर देंगे। तो मैंने इसको निकाल दिया है। इसके बाद ये ठंडा होगा, उसके बाद हम इसके laddu बनाएंगे। laddu के लिए इसमें मैंने ड्राई फ्रूट में पिस्ता डाला है ताकि ये राजभोग laddu भी बोल सकते हैं आप। तो एकदम बढ़िया केसर के साथ पिस्ता होता है तो बहुत ही अच्छा खाने में लगता है, तो इसीलिए मैंने खाली पिस्ता ही डाला है इसके साथ। तो ये तो ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अभी हम laddu वाला मोल्ड है मेरे पास, उसमें बनाऊंगी। अगर आपको हाथ से ही मदद से बनाना है तो भी बना सकते हो, लेकिन एक ही जैसा बनाना है और डिज़ाइन वाला बनाना है तो ये laddu आप आसान तरीके से इसमें बना सकते हो। कोई भी झंझट नहीं है और फटाक से ही बना सकते हो। तो मैंने ट्रे में laddu डाल रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि आसान तरीके से ये निकल जाता है। तो एकदम सिंपल और अच्छा बनेगा laddu. अगर आपको बनाना है और एक ही शेप में बनाना है तो ऐसे ही कोई मोल्ड ले लोगे तो एक ही शेप में बनेगा, छोटा बड़ा नहीं बनेगा। तो ये सारे laddu मैंने रेडी कर दिया है। ऊपर से हम थोड़ा सा पिस्ता डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता डाल दिया है। यहाँ पे हम राजभोग laddu बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट में लगता है और कुछ नया हो जाए तो इसलिए मैंने ये laddu बना के रेडी कर दिया है। लुक आप देख सकते हो बहुत अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे मैंने सारे laddu बना दिए हैं। तो यहाँ पे करीब इसमें नौ के दस laddu बन गए हैं। अगर 200 ग्राम paneer होगा तो आपके laddu इतने बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स एकदम इजी तरीके से मैंने आज आपको laddu शेयर किया है आपके पास। तो फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता ही है। यम्मी टेस्टी ऐसे हमारे laddu बन गए हैं। चूरमा के laddu बनाते हैं, सूजी के laddu बनाते हैं, लेकिन आज हम paneer के laddu बनाएंगे तो एकदम बढ़िया और टेस्ट में अच्छा लगेगा। आप ज़रूर से एक बार ट्राई करना। Thank you for watching. Bye bye, take care.